Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में डेंगू लगातार अपने पैर पसारते जा रहा है। बात करें आंकड़ों की तो करीब पूरे लखनऊ में 200 से ज्यादा डेंगू मरीज बताए जा रहे हैं। मरीज किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज से लेकर बलरामपुर हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल और दूसरे अस्पतालों में जांच इलाज के लिए जा रहे हैं। अलग अलग अस्पतालों में जो बेड हैं डेंगू मरीजों के लिए वो भी आरक्षित कर दिए गए हैं। बढ़ते हुए डेंगू के कहर की वजह से लखनऊ में मच्छरदानी से लेकर के मच्छर भगाने तक की दवाओं को महंगे दामों पर बेचा जा रहा है। यही नहीं, बकरी के दूध तक को पंद्रह सौ रुपए से लेकर के दो हजार रुपए तक का बेचा जा रहा है। इसी कड़ी में नगर निगम की ओर से एंटी लार्वा और फॉगिंग का भी लगातार छिड़काव किया जा रहा है ताकि लोगों को मच्छरों से बचाया जा सके। वहीं शासन की ओर से भी लोकबंधु अस्पताल को डेडिकेटेड डेंगू हॉस्पिटल घोषित कर दिया गया है। यानी लोकबंधु हॉस्पिटल में 24 घंटे मरीजों को डेंगू की जांच और इलाज की सुविधाएं मिलेंगी। आपको बता दें कि यहां पर 100 बेड आरक्षित कर दिए गए हैं डेंगू के लिए। इसके अलावा 16 डॉक्टर्स की ड्यूटी लगाई गई है रोस्टर्स के अकॉर्डिंग, जो 24 घंटे से अस्पताल में मौजूद रहेंगे। किसी भी वक्त अगर मरीज को डेंगू के लक्षण है तो वो यहाँ पहुंचेगा तो उसकी जांच तत्काल प्रभाव से हो जाएगी, उसे इलाज भी मिल जाएगा। जैसे ही शासन की ओर से आदेश आया, लोकबंधु हॉस्पिटल के चिकित्सा अधीक्षक अजय शंकर त्रिपाठी की ओर से सारे डॉक्टर्स की ड्यूटी तय कर दी गई है। सौ बेड भी आरक्षित कर दिए गए हैं क्योंकि लोकबंधु हॉस्पिटल में कानपुर रोड के साथ ही एयरपोर्ट का पूरा एरिया, राजाजीपुरम और दूर दराज के एरिया के भी यहाँ मरीज जांच इलाज के लिए जाते हैं। आइए आपको ले चलते हैं डॉक्टर अजय शंकर त्रिपाठी के पास, जिनको नोडल अधिकारी भी बनाया गया है और साथ में लोकबंधु अस्पताल के वो चिकित्सा अधीक्षक भी हैं। आइए उनसे लेते हैं इसके बारे में ज्यादा जानकारी।
नमस्कार। देखिए, शासन से आदेश आया था कि लोकबंधु अस्पताल को डेडिकेटेड hospital, dedicated dengue hospital बनाने के लिए हम लोगों ने कल ही तैयारी कर ली। सौ बेड इसके लिए आरक्षित कर दिया है। इसके लिए रोस्टर वाइज हमने ड्यूटी लगा दी है डॉक्टरों की। सोलह डॉक्टर हैं, जिसमें फार्मासिस्ट हैं, पैरामेडिकल के हैं, लैब टेक्नीशियन है, सारे लोगों की ड्यूटी लगा दी है। चौबीस घंटे वो लोग रहेंगे और जैसे भी जो भी इलाज के लिए आएगा हम उसका इलाज करने में तत्पर रहेंगे।
लखनऊ में डेंगू की रोकथाम को लेकर के शासन प्रशासन से लेकर सरकार तक युद्ध स्तर पे काम कर रही है। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।